प्राइम डिवेट विच तोड़ा स्वागता है असी यूरोप विच संगत टेलिवीजन अते उत्री अमरीका विच ग्लोबल पंजाब दे दर्शकांदावी स्वागत कर देयां सरबुच अदालत ने दविंदर पार सिंग पुलर दी अरजी रद कर देती है दविंदर पारल पुलर वरलों अदालत तक पहुंच कीती गई सी कि सजा लागू करन विच होई देरी कारन उस दी सजा मौध दी था उमर कैद विच तबदील कीती जाए दूजी दलील ए दिती गई सी कि दिविंदर पाल दी मानसिक हालत ठीक नहीं है सो उसनों मौत दी सजा नहीं दिती जणी चाहिए दी हुन सरबुच अदालत दे फैसले नाल मौत दी सजातों लेके समुचे निया पर बंदनाल जुड़े कई पकां उते चर्चा शुरू हो गई है दिविंदर पाल सिंग पुलर उनना नामा विचों जिना दे हवाले ना साथे मुलक वीच मौत दी सजा दे पक ते विरोध वीच चर्चा हो रही है दिविंदर पाल नू दिल्ली वीच कांगर सी आगू मनिंदर जी सिंग बिटा उते होए बंब तमाके दे मामले वीच सजा सुनाई गी है ओस बंब तमाके वीच नौ जी मारे गे सन ते बिटा जख्मी होन वाले पच्ची जणिया वीच शामल सन इस बंब तमाके दी जिमेवारी खालिस्तान लिबरेशन फोर्स नादी जथे बंदी ने लई सी स्तंबर 1993 दे एस बंब तमाके च मुल्जम करार दिते गे दविंदर पाल सिंग पुलर ने जर्मन वीच सियासी पना दी मांग किती सी दसंबर 1994 वीच पनाली दर्ज किते गे मामले नू जनवरी 1995 वीच रद कर दिता गया सी एस तो बाद दविंदर पाल पुलर नू पारत पेज दिता गया सन 2000 वीच दविंदर पाल खिलाफ अदालती कारवाई शुरू होई अगस्त 2001 वीच अदालत ने दविंदर पाल नू मौद दी सजा सुनाई सी 26 मार्च 2009 सर्वोच अदालत ने इसे फैसले उते सही पाई सी 17 दसंबर 2009 सर्वोच अदालत ने नजर सानी दी अर्जी रद कर दिती एस तो बाद राश्टपती कोल रहम दी अर्जी दीती गई ते नालो नाल सर्वोच अदालत तक पहुँच किती गई के अदालती फैसले दे बनियादी नुक्तियां उते नजर सानी किती जाए सर्वोच अदालत ने 12 मार्च 2003 अर्जी रद कर दिती पच्ची मई 2011 राश्टपती प्रतिवा पाटी ने दविंदर पाल पुलर्दी सजा का टाउन तो इनकार कर दे हुए अर्जी रद कर दिती एस तो बाद सर्वोच अदालत विच दो नुक्तियां तहत पहुँच किती गई हुँने अर्जी रद कर दिती गी है ते सर्वोच अदालत ने दविंदर पाल नु मौदी सजा देन दा कानूनी रापदरा कर देता है इनना तथां तो इलावा कई होर मसले ने दविंदर पाल पुलर खिलाव सबूत अते गवा की ने जे ओ मौके उते हाजर नहीं सी अते साजिश दा हिसा हों दी गाल शकी ये ता मौदी सजा दा की तुके ओस दे मामले वीच जज्जा ने सैंती नाल फैसला नहीं दिता सो इस गुंजाईश नू जिंदगी दे पक वीच होना चाईदा है दविंदर पाल सिंग पुल लर्दा पिछोकर त्यान वीच लियांदे बिना एस मामले नू समझना मुश्कल है दविंदर पाल दे पेओ अधे करिबी रिष्टेदार दी मौत पुलीस हिरासत वीच होई सी जिजदियां तंदा पंजाब पुलीस दे मौजूदा मुखी सुमेज सिंग सेनी उते 1991 विच होई हमले नाल जुड़ दियाने दविंदर पाल दी सजा मौफी दी मौहिम विच एद दलील दिती जान दी रही है के ओस्दे परवार उते निहका तशदद होया ते ओहो करों पजन लई मजबूर होया इनना सब तो बिना मौत दी सजा खिलाफ कमांतरी पदर उते मौहिम चल रही है एस मौहिम दी दलीले के मौत दी सजा सब्यक समाज दी निशानी नहीं है सो एस नू बंद किता जाना चाइदा है हुन सवाल ए बंदा है के इना हालात विच दविंदर पाल नू सजा दिते जान दे की माइने ने मौत ते जिंदगी दा सवाल हमेशा एहम रहाए मनुक जिंदगी दे नहीं सकता पर लैंड दा दावेदार रहाए प्यक्तिगात रूप जिधे बंदक रूप जिधे राजदी रूप जिधे मजुदा दार विच एतै हो चुक्या है कि मौत दी सजाना ना अतबाद कट्याए ना अपराद इस दा अपरादियां उते कोई असर नहीं होंदा जिना मुलकां विच मौत दी सजा खतम कर देती गई है उना विच अपराद दूझे मुलकां तो ज्यादा नहीं है इस दो बिना गवाहां, सबूता, हालात, कानून, अदालत अते सियासत दे मसले ने इना सब मसलें विचकार देविंदर पाल सिंग पो लरे की उस दी जिंदगी दे सारे दर्वाजे बंध हो गए ने इना सारे मुद्याओं ते चर्चा करन ली साडेनाल स्टूडियो विच हाजर ने जस्टिस के एस गरेवाल जो पंजाब ते हर्याना हाई कोट दे जाज रहे ने हरपाल सिंग चीमा जो श्रोमनी अकाली दल पंच परदा नीदेस कतर ने राजविंदर सिंग बैंस जो पंजाब ते हर्याना हाई कोट विच वकालत कर दे ने मेजर डॉक्टर एपी सन्वारिया जो पाचपादे आगू ने, वड़ा सारे हैं आज दी चचच स्वागत है, जस्टिस गरेवार तुस्ही इस जज्ज्मेंट वारे की करना चाहोगे है। नॉम्र तू इतना डिले हो गया तो ने बरी वास्ते किसा ने कहना है। इतना कह रहे है कि डेथ सेंटेंस ने होनी चाहे दिश्ज्यू लाइव उन्रटिस रख सकते हैं और तो टेंट इन्ड ओफिस लाइवेव ते नमबर त्री प्रिंसिपली मैं तर डेथ सेंटर्स ते गेंस्ट है एक सो सेंथी मुलका ने डेथ सेंटर्स अबॉलिश कीती हुई है ते ए अच्छा टाइम सी का के सुप्रीम कोट कहा सकती सी कि के जी एनना टाइम निकल गया है ते डेथ सेंटर्स नहीं होनी चाहिए पर जेड़ा एहे रास्टरपती को पेंडिंग रही है ओहो ज्यादा दौर छे साल रहा जेड़ा कट हो सकता सी तीजह उनने कहा कि मनिस्ट्री आफ हॉम अफेर उनने रास्टरपती नहीं याद ही नहीं करवाया उनने रमाइंडर नहीं रहता है देखो जी गले है कि पुलर न आदा सवाल है जी इसनो छे साल था नहीं लग सकते जी यह तब कोई ऐसाड़े सिस्टम के इना डिले करी जांदे है कि यह इना डिले हैगा ता फिर डेथ सेंटर्स तर नहीं होनी चाहिए जड़ा होनवाड़ा जड़ा फैसला आया ओधिन अनने आखिर दे विच एक शेड दूद्रपाल पो लडग देस वन दे विच एस एक क्वम दे लगी बाट दुखदाइक फैसला है सुमुच्चे तर टे पंजाब दे लोका लिए बडा मंद पा गया रहा है सिर्फ पंजाब दे लोकां लोकां लिग क्यों बाकी मुल्क लिक्यों नहीं इदे जड़ा फैक् दोतन वेरनेस कंपेंग तिलाइया से गीयां, सानु पदा सी कि इफ हैंसला शेती से शेती हो ना राया है, उसी मांसा देविच बठंडे देविच इना देपेंड द्याल पर आपाई के तो एक मार्च रख़ए से गा, काल सी नमाशेर देविच एक मार्च रख़ए सी इस वा में मसूस हुएा कि 1864 दा जिडेरा दर्वार सवदा साका 184 जिडेरा नॉफुम्बर जिसे कतलें आम हुआ दिल ढींच जां हूर सटेट निए उस्तो बाद ए तीजए ऐदान दा इंसीडेंट हम्सिधन हुए जिड़ा सिखानों हिंदोस्तान दे विच बगानगी दा ऐसास जा उना दा स्टेटिस की यह सिखाने विच इदी जड़ी एक उना दे सामने पिक्चर दखाएगा तुसी यह कहना चाहरे हूं कि डिड़ा देविंदर पाल पुलर है ओ ऐस विड़े समू सिख कौम दी नमाइंदगी ते इदा मतलब वो पूरी सिख कौम दी नमाइंदगी करता है नहीं जिस तरीके दे ना ओ इनसाफ होया उना दे ना इस केस दे विच वो एक गल सिखानों साब्द करता है देखो उना दे फादर ते मासड नों पलीस में मारया जिए उस दियां पैंटी थार्टी फाइव को देट्स होईयां मैं अटेंड की तियां सिक्स होदे विच बेंच बदले गए पर आखर दे की होया डेट दो सालना दुबाद होच डिस में सोई पटीशन साथे होर बंदे या जिनना ने ए उननीस सो चरासी दे विच शिखान दे कतले हम दे आकाली जिगदीश टाइटलर परसों चोथे केस आया उदे विच एक हल गही गई कि सीवी आई द्वारा एक केस नूँ खुले अदे ता पहले गवा मार चुके या और जात तक दास साल ता के इदी फेर ट्रैल आएगा उदो तक जड़े बाकी दे कदो रेंदे या ओ भी मर जान गे डैट मीन्स है कि इस यह हत्यारे ने दो बंदे कातलानू फांसी दता जाए जाएं कि भूल यह फील करूंगा क्यूंकि मैं लोग का डियां पाब नामानू देखिया इना देविच फील कर देया कि सानू जस्टिस नहीं में रहे हैं पर साधे बंदे जिना दोच रहा जान दा उननों चड़ाया जान दा फांसी ज चाहूंगे जिडियां गलां हर्पाल चीमा होना ने कहिए ने उन्हादे हवाले ना है मैं परसनल तोड़ते गल्ग करयों कि तसी कैसी कि जिंदगी दे नहीं सकते तो लेंदा भी हक नहीं होना चाहिएदा जी परस्नल जाती तोर पे मैं कह रहा हूँ कि जैसे जैस्ज साब ने कहा कि यह बेथ पैनल्टी अबोलिस होनी चाहिए बट यहां मैं यह बात क्लियर कर देना चाहता हूं कि केसी भी डेमोक्रिटिक कंट्री विच तीन तरह दे तंत्र हों दे ने एक विधाई का हों दीने एक कारीय पालका हों दीने एक जूडिसरी या नायोत्या हों दी ॉन्हा दे बखरे बखरे रोल बनायेंगे पर बड़े क्लियर रोल होम मिनिस्ट्री वाली वो चड़िये ओने जो डिसीजन दे दिता उन्हों असी मनना ही पाऊगा उन्हें कुछ करनी सकते बट गल हो जड़ी आ रही है कि एस दिजरा राजनी कर राजनीती करन किता जा रहे है इने वो बहुत ही दुखदाई गल हो रही है जिए ज़साब ने क कर सकते तो वो बहुत दुखदाई चीज है इस तरह दी एक इंस्क्यूर गोवर्मन्ट को रहन दा कोई भी हग जो है इस इंडुस्तान नहीं होना चाहिए जिए स्यासी करन नहीं है जो तो सी कह रहे हैं पैंसाब तुसी की कहें गयो मैं ता कहना है कि जड़े स्प्रीम कातला नो सजाए मौत नहीं दे रहे हैं याद होगा केस जिते क्रिस्टिन विश्री जलाता गया एक इनौसें बच्चे नहीं है उनने तो कुछ नहीं किता से और नहीं किसें नहीं चलाए से उसने वाव जो स्प्रीम कोट कहन दा कि उनना नो फांसी ना दे क्योंकि जड़ कोने नहीं मौत नहीं दे ए बंदा नहीं सिजापने जिन्दी लासा बहुत तरसा है उननों जी वह स्प्रीम कोट दुविंदर पूलर दे केस जिते एक जजज करन दा कि बिलकुल बेंसाफ है कि एदा सिर्फ अपना ही कंफेशन है जिड़ा इमीजेटले कहन दा कि में तो इल्या गया आया है मैं तो जय थे लिग गया है मैं तो जैसे लेगया हो तो पूल्ता यहला न गया है मीरे इस्दॉले करके एक जाइस कुनींदा कि हूदद क्योंकि 18 साल तो बाद जे तुसी डेथ रोते रहो ए कोई क्रूल एन उजूल पारिश्मेंट नहीं है। इनना कोई फरग नहीं पेंदा। इस इस अट रिवर्सल ओफ कम्प्लीट लीगल, to my mind, लीगल रीजनिंग। जेड़ा बंदा एक दिन वी सॉल्टी कि इन्फरेंट चरहें उन्हों हमेशा कहनदा कि इस तो मनना चंग है। किन्ने बंदा ने मिल लिया है, रजाना थोड़े सामने मिंता कर रहें कि मननों फांसी देओ, उठे तुसी फांसी देनी रहे। इते बंदा कहनदा कि कोई कहनदे मैंटली इल हो गया, कोई कहनदा ओ हो गया, उस दे वावजित तुसी कहनदे कि इन्हों फांसी देओ, सो में ने थे बहुत ज्यादा इस मलक वे चिते गरीब बंदा फास जाए, उन्हों से जा मौत बड़े रान ना मिल जानदी, कोई जड़ा सबूत हो नहीं पेश किता गया, इस करके नहीं मन्या नहीं जा सकता है, मैंनो लगदा कि इते एक गुंजाइश बाच गी है, कि ये सबूत किता जावे ता नजर साली इगाल हो सकता है, मैं थाड़े गोल वापसा मांगा होनी, जिस्टिस करवाल जड़ा है, बैंसाब उना ही दलील है कि जड़ी एक इनकंसिस्टेंसी है, जिदेच लगातारता नहीं दिखाई देंदी, जड़ी सप्रीम कोड़ी कार गुजारी देविच है, कि एक पासे ग्रेम स्टेन बारगे जड़ा मलब एक बिलकुल किसम दा मरडर है, ते बिना शक मलब जो बा अच्छा ग्राउंड है कि डेथ पैनिटी नो अबॉलिश करो, कि कंसिस्टेंटली तुसे ही अप्लाइ नहीं कर सकते, कि कई केसे होंदे, इनुसेंट बंदे भी डेथ सेंटेंस हो जांदे है, ते बचन सिंग दा केस है गा, वो देविच हो गया सिका डेथ सेंटेंस हो, ज ज़्या मैं एक American case documented में पढ़या सिगा, वो एक death sentence नो बैठा सी जी, accused, वो जो जो शाम नो खाना आंदा सीगा, वो अपनी जडी स्वीडिश होंदी सीगी न, वो अदी खाना सीगा, अदी हैंदा सी मैं सुबा खामागा, ते जदन उन death sentence होनी सीगी, वो रात नो हुन दी हो कई cases ने जी हो थे, कई death sentence हो गया सीगा, एक बंदे नो, ते को क्यू, और से जेल देवे छोड बंदा सीगा, कहने जी हो जड़े मर्ड़ते इस नो death sentence हो, मर्ड़ते मैं कीता सीगा, ते ओव एविड़न्स नो, जड़ी है तुसी मसाल दे रहे हो, ते हवाले ना तुसी जड यह नहीं होनी चाहिए देजी, लाइफ सेंटेंस कर दो, ते उस नो, कोई नोबड़ी से एक्विट करो, जुडिशल वर्डिक्ट हैगा, ही वस गिल्टी एंड हैज बिन कन्विक्टे, क्वेश्चन सेंटेंस की हैगा, सेंटेंस की होनी जाएदे, लाइफ सेंटेंस बार हाँ जी, जड़ी ते उसी अंग्रेजी देवेश शावद वर्ते ने, मैं सिर्फ आपने दर्शकान ली दास जाएंगी, ते उसी दुरिंदगी ते करूरता वर्गे शावद वर्ते हो, जदो मौधी सजादती हैं दिया, मैं सिर्फ ठोनों ये पुछना चौना सीगा, कि भ देखो, सेशन जाज ता कल्ला फैसला कर दा ना, सेशन जाज ने ता किन्विक्शन करती, ते डेथ सेंटेंस करती, एथे सुप्रीम कोर ते कल्ले जाज ने कहा जी, इनुसेंट हैगा, बरी करो, तो उस ती कोई वुक्त नहीं, भरी स्थ पाल सिंग चीमा जी, जड़ा एह म कर्मिनाल जोड के देखे देख देखेंगे, तो नहीं लगदा है कि उन्हों के ते कटाके नहीं देखा जा रहा है मसले। नहीं नहीं कोई गल नहीं है कि लीगल पक्तों इन्हाँ ने जसर साव ने बैंसाव ने एक अगल की ती है उन्हानने ग्रेम स्टैन होना दा मामला थोड़े सामने रखिया मैंता उन्हों कार्व जेरी काल जडिरी तूसी जसाओ उन्हों बुछ किया क्या अfilm क्याति कि मैं अन्हों का enclosuda π otro कुछ नियागा पिछली मुवंड तो ए उना दी जदों भी उन्हाने मिनू मुलाकत की तिया पहला क्वास्चन सी उना दा जड़िये गाल केंदे आदी रोटी वाली एस गालतों मैं मी इस गालतों पर आबुदों लॉंदा सिगा पर इना दी मान सकता दे उते एक गाला में लग दा पिए उन्हों की ते दा पश्तावा हुंदा जे अगर ए सोच दे पर आगलत काम की ता मिरनारो गॉल कर दे आजड़ा काम है गल्त होया आपन नहीं कर दो कोई काम की ता हो यह जदों तुसी मैं बैठांगे ते आप चाहे तुसी कीता होई चाहे मैं कीता होई अब मैं काय सकते हैं की अपना तो यह गल्त हो गया जासी कुछ नहीं खटे है इस दे विच्छों नहीं हो मैं सोच दहां भी ओओ एक एजड़ा केस है एक राजनी तक जेड़ी साथी पिछले बीस साल नच कोई लड़ाई चली है न जेड़ी ओदे चो निकड़ा होया और तर फैंसरा भी राजनी तक है उन्हें दे ते अस्ट ही राजनी तक सखा है और उसे ही राजनी तक एस लड़ाई दे पर इना कोशी गौण दे भापचूद कोई भी मतलब प्राप्ती है जड़ी साथे जो डिमांड सी एंगे उनना दी कोई प्राप्ती जड़ी तो सी गल कह रहे हो कि भी 20 साल बिच जो वापरिया ओदा इह नतीजा है ते ओदे वारे हो सोच के इस सारियां गलना कह रहे हैं ना क्योंकि पदा सी लोगानों मिल दे हैं जा बरत दे हैं जाके जाओ में तो इदा रेक्शन हमेशा ही फ़र्स्ट क्वेस्टन उनना नहीं ए लिया है का में जाना कि एक ता जड़ी कोट दी इनकंसिस्टेंसी दी काल होगी कि उनना जो जो बिच कोई लगाता आरता नहीं एक मामले कोई होल भैसला हासकदा दू जो ऑड़ के फैसला है एक जड़ी मौत दी सजादे खलाब पूरी महंमा कोदी भी काल होगी सियासदी भी कैल होगी जड़ा एहे अपने आपंगे आपको बरते पार तुसे के की करें चाब तुसी मेंटली बंदे नू ट्राइब नहीं कर सा दे क्योंकि इस जाह देन दा एक पहला मकसद है कि बंदे नू पता हुए कि उन्हें की किता हुए मैंना जी एक पैरा जड़ा पूरा हुँ पढ़के थो नू सनादेने जड़ा एस मामलेच किता गया उन्हेंने कहा है दोदा डोकुमेंट्स प्रदूस्ट बाइ श्री के टी एस तुलसी दो गिव एन इंडिकेशन आट अगाउंट अप्रलॉंग रिटेंशन इन जेल आफ्र हिस कन्विक्शन अट संटेंस तो डेथ दाथ दापिशनर है सफ़र्द फिजिकली और मेंटली दा स पंजाबीच में अधासन है कि जड़े वकील ने उथे जाके है कि एस बंदेदी जेल देविच लंबी देर तक रहन कारण जड़ी स्रीरिक सेहत ते मानसिक तवाजन एदा हैल गया इस करके एदी सजाकटा यानी चाहिए दिया पर एदे लिए ओहो कोई पुक्ता सबूत प पर नहीं जानदा है तो कहनदे है कि एदना सब्सक्राण नहीं है कि सजाह नहीं ले सकता है देखो यह बड़े बड़े डिफरेंट है इस तो क्लियर पता लगदा कि एठाहान साल दी ट्रेंचन नहीं एक ऐसी पनिश्मेंट लई है जिनना मानसिक और फिजिकल हेल्थ खरा है इए फाण् Vamos देखो या वन ₩ यह को यह यार्स टिक क्या हूना यह को लगज ए थे शिसिरा थे पागल बंदेनों ट्रेम को नहीं12 अपने अवेसी नहीए जिए पागल पांदे वी तुस्य जिन्ना मर्जी हीनस क्राइब कर दें वह थे थाट्ड ट्राइल नहीं हो साथा, क्योंकि थाट्डी इंटेंशन इस थाट्डी अवेरनस इस थाट्डी बेसिक, जे क्राइम करने तो बाद में अपना मैंटल बैलनस खो रहना है तुस्य पनिश्मे सारे महाल दे विच जीदे विच उना सुझ की करना चाहुए है सब मेरे कौन अपने कौनसी साफ रही है सुप्रीम कौर्ट के जज्ज्मिНस के बारे में अगी उननी स!!!!!!!! तो वकील साब आजकल तो डिफाइंड यार्स्टिक बने हुए ने तो डिक्लेर अनीबडी मेंटल, I just can't declare अनीबडी मेंटल just like that. There are specialists into the field, they have got deaf, उनके उनादे बहुत सारे system examinations करन वाले, और जैसे वकील साब ने बताया कि पागल को तो फासी नहीं चड़ा सकते आप, कानून कहता है, तो उसको कर पागल है, तो इस सुड़ बी, more and more evidence should be given, but सुप्रीम कोट को चैलेंज करना मेरे विचार से तो मैं समझ पाता हूँ. सुप्रीम कोट कोट को चैलेंज मतलब सारे फैसले चैलेंज करने ही पहन देनें, और तो बहुत सारे फैसले एद्दान देनें कि जड़े बीबी साल तो होन तक के इस बहस चली जानी है, सुप्रीम कोट ता फैसले हो गया, सुप्रीम कोट ता फैसला हो गया, मर्सी प्रिटिशन रिजेक्ट हो चुकी है गया, मैंनों नहीं लगदा क्यों दे विच ओंदी हो कोई डीकल पॉइंट निकल दा होई, लेकिन डेथ पैनल्टी ते जड़ी डिवेट हैगी, ओ नहीं क्लोज होई, मैंनों पॉइंट पॉइंट नहीं क्यों नहीं क्यों पॉइंट नहीं क्यों पॉइंट नहीं होनी चाहिए, जिनें 10,000 बंदें मारे सी गे, विच अरेस्टेट नहीं खबर आगे सी, जिए डेथ पैनल्टी नहीं मिलेगी, क्योंकि डेथ पैनल्टी हैंगी, आखरी कमेंट, देखो मैं पॉलर दा क्राइम जा टेरर एक्ट बिल्कुल कंडोर नहीं कर दा, मगर साड़े मुल्क ते सबता देखो, असी अंगली मारती कहानी जानते हैं, असी बाल में करी जानते हैं, कोई बंदा रिफॉर्म ते कजी फुल स्टाब नहीं होता, इस करके डेथ पैनल्टी दे खलाफ सब तो वड़ दी हैं, कि तुसी एक बंदे लाइफ लेके, एक क्रुएलिटी ट्रांस्मिट कर दे, एक मैसेज दिन दियो, कि वी एक क्रुएल ससाइटी, इफ वी एक सिविलाइज नेशन, इफ वी एक सिविलाइज सिविलाइजन, जिथे इन्नी कंपैशन पैदा होई थे, बुद्ध जन्वाइज महाविड जन्या, उस मुलक विच उस तर्थी दे विच ता अपानू, ज़ इन्ने ज़ादा मुलकाने समझ आचुक है कि एदिना कोई चीज कर दीनी, इन्ना वाइलनस कर दीनी, वाइलनस करना कदी वाइलनस कर दीनी, और एक जुडिशली वाइलनस ता है, तो आप पर सजाद आई है, सब कुछ कहिए, बट उननों को कारण नहीं है कि हैंग करें, लेट हम लिव दा जेल, तिल इस लाइफ, कौन कह रहा है कि उन्नों चढ़ना है, कोई कह रहा है नों आफ नहीं का रहा है, मगर आप पता इस समाज एक समाज दा हिस्सा बनी है, ते एंड दा कॉम्मटी दा नेशन, एक हाईली इवाल्ड ससाइटी मगर भेव करें, तौडी गाल बिलकुल सपस्ट हो गया, तुसी सारे आज दी बहस्दे वेच आए, सर्फ आखरी कमेंट, आज समाज दे इस असर पेंदा होबे, समाज पाई चारक साँच टोट दी होबे, किसे भी बचार ले जाना चाहिए तुसी सारे आज दी बहस्त शामल होए, थोड़ा है बहुत बहुत तानवाद, कनूनी चारा जोई दा कोई अंत हो सकता है पर जिंदगी मौत दी इस चार्चा दा कोई अंत नहीं है जिंदगी दी इस चार्चा दा अंत होवे वी क्यों की इस मसले उते कनून दे के रेतो बाहर बहस नहीं होनी चाही दी की साड़े मुल्क विच कौमांतरी पदर उते चल रही मौत दी सजा किलाफ मुहमदा सतकार नहीं होना चाहिदा मुआफ करना वड़ा मनुखी गुण रहाए जिस उते समाज ता मान कर सक दाए पर मुल्क ते कनून इस बूली विच संबाद नहीं कर दे दवेंदरपाल सिंग पुलर दे हवाले नाल मसले तांग दिली तूं बहर आके विचारे जाने चाहिदेने ये वेखा जाना चाहिदा है कि इनसाफ दे फौरी अते चिरकाली पक की मांग कर देने नमस्कार सत्सरीकाल खुदा आफिस खबरानाल जुडे रहो दिन रात